नमस्कार साथ ही हम बाई वोल्ड में आप सभी का स्वागत है दोस्तों जो भी स्टुडेंट बीएसी नर्सिंग या जी एनेम किये हुए हैं उनके लिए स्टुनहरा जो उपका ओफर आया हुआ है एमस से पता है आप लोगों कितने बड़ी हॉस्पीटल या कॉलेज बोले तो है इंडिया में ठीक है टॉप पर वही जाते हैं तो उनमें जो है वेकेंसी आई हुए जितने भी स्टुडेंट पास आउट है एनेम या जी एनेम या बीएसी नर्सिंग वो इसमें अपलाई कर स सकते हैं सेलरी भी बहुत अच्छी है आपको कैसे अपलाई करना है पहले फॉर्म देख लेजी यह रहा फॉर्म आपको फॉर्म जो है फिलप कर लेना है टेंसर मत लेजिए इसका पेडियाफ में डाल दूंगा ठीक है तो यहां पर पहले अपना नाम उसको पोस्ट आप कि पोस्ट पर है नर्स है या धेर सारे पोस्ट की वेकैंसि निकली हुए बेसिकली हम यहां पर नर्स की बात करेंगे डिकल औफिशर में जो है जो आपकी यहां पर देख सकते हैं सबसे नीचे जो है experience certificate आपका मांगा जाएगा कि आप किस पोस्ट पर थे यानि GNM थे तो आप किस पोस्ट में थे किस वार्ड में कितने दिन तक काम किये ठीक है hospital कैसा था government था कि private था उसके recording आपको ये fill up कर देना है साथ में जितने भी आप documents लगाईएगा उसका gyroxcopy भी साथ में लगाके एक Gmail पर ठीक है email दिया हुआ उस पर क्या करना आपको mail कर देना फिर वहां से आपको call आ जाएगा exam आपको नहीं देना है interview दे करके direct आपको job मिल जाएगी ठीक है तो interview के लिए आपको बुलाया जाएगा तो सर सेलरी क्या होगी चलिए सारा details से आपको दे देते हैं सेलरी क्या होगी तो यह आप देख सकते हैं एम्स कल्यानी यहां पर पढ़ रहे होंगे सर कल्यानी क्या है देखिए भारत वर्स में बहुत सारे एम्स hospital and college है तो जिस जिस specific जगह पर है उनका अलग-अलग नाम दे दिया गया तो यह कहां का है यह वेस्ट बंगाल में जो एम्स है उनका नाम है एम्स कल्यानी ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हैं धेर सारे पोस्ट निकले हुए हैं सबसे पहले medical officer जिसमें जो है MVBS वाले लोग जाएंगे सर्जन लोग जो है वो जाएंगे उसके बाद जो देख रहें नर्स का एनेम जी एनेम बीसी नर्सिंग तीनों के लिए हैं minimum age 21 year और maximum 40 year सेलरी कितना होगा तो देख सकते हैं बीस हजार पर मंत होगी सरी कम ही सेलरी नहीं लग रहा आपको देखें बीस हजार तो यह प्योर सेलरी है आपको उसके बाद धेर सारी चीजे एड होती है और जो मिलेगा एक्जेट आपको लगबग 25,000 प्लस मिलेगी और यह स्टार्टिंग सेलरी है यह बात याद रखिए गौवर्मेंट में आप स्टार्टिंग अगर 15,000 से कर रहे हैं तो रिटार्मेंट होते होते मेडिकल फिल्ड में हम बेसिकल बात करें तो आपका 70,000-60,000 पर जाता है जब 20,000 से पलस में और सारे चीज एड करके 25,000 आप का पर्मोशन होगा तो समझे लाग क्रोस भी कर सकते हैं तो इसमें घवरानी की बात नहीं है ठीक है तो एज हमने बता दिया सेलरी कितना मिलेगा वो बता दिया सर किस पर मेल करना है तो यहां पर यह आप लिख सकते हैं ठीक है इस पर आप मेल कर सकते हैं और लास्ट डेट पर दूथ संदेंगे फिर आपको कॉल आएगा और इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा और यह पीडियफ मैं आपको यहाँ पर जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रहा हूं लिंक पर अप PDF को मैं डाल दे रहा हूं आप वहां से डाउनलोड करके इसे किसी भी कंप्यूटर वाले से प्रिंट आउट करवा सकते हैं और फिर फिल अप करके जो है आप पुना एसकेंड करके सेंड कर दीजेगा और भी कोई क्वेश्चन हो इसे रेलेटेड नीचे कॉमेंट में पूछ सकते हैं बाकी मिलते हैं फिर अगले इंफर्मेटी वीडियो के साथ